नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन। अभी अभी खबरों का रुख कर लेते हैं। पूरे देश में इस समय जनसंख्या नियंत्रण को लेकर चर्चा और सियासत दोनों गर्मा रही हैं। इस बीच असम ने एक कदम और बढ़ाकर जनसंख्या सेना के गठन का ऐलान किया है, जो मुस्लिम बहुल इलाकों में जन्म वृद्धि दर को कंट्रोल भी करेगी। हेमंत बिस्वा शर्मा जब से असम के मुख्यमंत्री बने हैं, वो लगातार जनसंख्या नियंत्रण को लेकर बयान और काम दोनों करते दिख रहे हैं। ताजा ऐलान जनसंख्या सेना को लेकर है। हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा कि राज्य सरकार जनसंख्या सेना तैयार करेगी। साथ ही सेना मुस्लिम बहुल इलाकों और ज्यादा जनसंख्या वृद्धि वाले इलाकों में तैनात की जाएगी और जनसंख्या सेना जागरूकता फैलाने और लोगों के बीच गर्भ निरोधक बांटेगी। बता दें, इसके लिए सरकार चार चपोरी क्षेत्र के एक हजार युवाओं को शामिल करना चाहती है। इसके अलावा दस हजार आशा कार्यकर्ताओं की अलग से फोर्स भी तैयार होगी, जो घर घर जाकर बर्थ कंट्रोल पर लोगों को जागरूक करेगी। दरअसल कांग्रेस विधायक शर्मन अली अहमद के एक सवाल के बाद से जवाब में हेमंत बिस्वा शर्मा ने ये जानकारी दी है। आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने हिंदू मुस्लिम पर एक बार फिर से बयान दिया है। दरअसल मोहन भागवत ने कहा कि हिंदुस्तान में 1930 से योजनाबद्ध तरीके से मुस्लिमों की संख्या बढ़ाने की कोशिश की गई थी। इसके पीछे ऐसा विचार था कि जनसंख्या बढ़ाकर देश को पाकिस्तान बनाएंगे। उन्होंने कहा कि भारत में बंगाल, असम और सिंध की पाकिस्तान बनाने की योजना थी, लेकिन ये योजना पूरी तरह कामयाब नहीं हुई और देश का विभाजन होकर पाकिस्तान बन गया। सीएए और एनआरसी को लेकर मोहन भागवत ने कहा कि इसका हिंदू मुसलमान विभाजन से कोई लेना देना नहीं है। साथ ही उन्होंने ये दावा भी किया कि कुछ लोग अपने राजनीतिक हित साधने के लिए सांप्रदायिक रंग दे रहे हैं। असम के दो दिवसीय दौरे पर पहुंचे भागवत ने जोर देते हुए ये भी कहा कि नागरिकता कानून से किसी मुसलमान को कोई नुकसान नहीं होगा। तो बता दें, संघ प्रमुख मोहन भागवत ने बयान दिया है। वो अपने दो दिवसीय दौरे पर असम पहुंचे थे, जहां उन्होंने ऐसा बयान दिया है जिसके बाद सियासी बवाल भी मच सकता है। दरअसल उन्होंने कहा है कि 1930 में ऐसे देश के कई राज्यों को ऐसे बनाने की कोशिश की गई थी कि भारत को पाकिस्तान बना दिया जाए। हालांकि उनके इस बयान की वजह से अब सियासी बवाल होना भी हो सकता है, ऐसी कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से मोहन भागवत लगातार बयान देते हैं, कहीं ना कहीं विपक्ष भी लगातार उनके बयानों को लेकर पलटवार करता हुआ नजर आता है।
पंजाब में नवजोत सिंह सिद्धू को कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद पार्टी खेमों में बटी हुई दिख रही है। अब खबर है कि बुधवार को नवजोत सिंह सिद्धू के साथ मंदिर दर्शन पर जो कांग्रेस विधायक गए थे, उनमें से सिद्धू को कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए इन विधायकों पर गैर कानूनी गतिविधियां जैसे अवैध खनन और अवैध शराब का धंधा कराने के आरोप लगे हैं। कुछ विधायक ऐसे भी हैं जिन्होंने सीएम अमरिंदर से मदद भी मांगी थी, लेकिन सीएम की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली थी। बता दें, बुधवार को नवजोत सिंह सिद्धू ने विधायकों संग एक तरह का शक्ति प्रदर्शन किया था। इसमें वो स्वर्ण मंदिर भी पहुंचे थे और अमृतसर के इस दौरे के दौरान सिद्धू के साथ कुछ 48 विधायक मौजूद थे। इनमें से कुछ विधायक पंजाब सीआईटी के सीआईडी के अब रडार पर आ गए हैं। साथ ही नवजोत सिंह सिद्धू के घर के बाहर सादे कपड़ों में मौजूद सीआईडी के अधिकारी ने खुद इस बात की जानकारी दी है। उनकी नजर अमृतसर में सिद्धू के घर जमा इन विधायकों पर थी और बताया गया है कि वो सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। वहीं सूत्रों ने बताया कि कुछ विधायक और कुछ उनके सहयोगी जो कि सिद्धू के साथ थे, उन पर कई गंभीर आरोप हैं। इन अवैध कामों में वो लोग प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से शामिल भी रहे हैं। इसमें अवैध खनन और शराब का धंधा भी शामिल है। तो बता दें, सिद्धू के कई विधायक अब सीआईडी की रडार पर आ गए हैं। कल सिद्धू ने शक्ति प्रदर्शन किया था। जब से सिद्धू को कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष का पद मिला है, उसके बाद कल वो गोल्डन टेम्पल पहुंचे थे अमृतसर। उनके साथ 48 विधायक मौजूद थे, जिनमें से कुछ विधायक अब सीआईडी की रडार पर हैं। कई तरह के गंभीर आरोप उन विधायकों पर लग रहे हैं और सीआईडी अब उनके खिलाफ जांच भी करेगी, जो आरोप उन पर लगते हुए नजर आ रहे हैं। राजस्थान बोर्ड of school education ने बारहवीं के परिणाम जारी किए जाने की तारीख और समय की घोषणा कर दी है। राजस्थान बोर्ड की बारहवीं का रिजल्ट 2021 साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम के लिए 24 जुलाई यानी कि परसों को शाम 4 बजे जारी किया जाएगा और रिजल्ट राज्य के शिक्षा मंत्री गोविंद दोस्ताना घोषित करेंगे। साथ ही राजस्थान बोर्ड बारहवीं का रिजल्ट 2021 आधिकारिक website R A G E D U board dot Rajasthan dot G O V dot in पर जारी भी किया जाएगा। साथ ही रिजल्ट चेक करने के लिए छात्रों को अपना रोल नंबर भी दर्ज कराना होगा। और शिक्षा विभाग राजस्थान ने हाल ही में एक ट्वीट में कहा कि 24 जुलाई 2021 को शाम 4 बजे शिक्षा मंत्री गोविंद दोस्ताना कक्षा बारहवीं के साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम का परिणाम जारी करेंगे। साथ ही इस दौरान राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जरोली भी मौजूद रहेंगे। बता दें, इस साल राजस्थान बोर्ड ने अन्य राज्य बोर्डों की तरह कोविड 19 महामारी की वजह से कक्षा बारहवीं की परीक्षाएं रद्द कर दी थी। 20 लाख से ज्यादा छात्र कक्षा 10 और कक्षा 12वीं के परिणाम की प्रतीक्षा कर रहे हैं। वहीं राजस्थान बोर्ड की 10वीं के लिए करीब 12 लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया था और करीब 9 लाख छात्रों ने आरबीएसई 12वीं की परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन कराया था। तो बता दें, अब जल्द ही 24 जुलाई को शाम 4 बजे 12वीं का रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। बोर्ड की तरफ से यह आधिकारिक ऐलान किया गया है। ट्वीट करके राजस्थान बोर्ड की तरफ से जानकारी दी गई है कि शिक्षा मंत्री रिजल्ट का ऐलान करेंगे और 24 जुलाई को शाम 4 बजे से रिजल्ट का ऐलान हो जाएगा और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर छात्र अपना अपना रोल नंबर डालकर रिजल्ट देख सकेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक के ऑर्डर के बाद 1 अगस्त से बैंक एटीएम पर इंटरचेंज चार्ज में 2 रुपए की बढ़ोतरी की जाएगी। जून में आरबीआई ने इंटरचेंज चार्ज पर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन 15 रुपए से बढ़ाकर 17 रुपए और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए 5 से बढ़कर 6 रुपए करने की अनुमति दी थी। इंटरचेंज फीस बैंकों द्वारा क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से पेमेंट प्रोसेस करने वाले मर्चेंट से लिया जाने वाला शुल्क है। बता दें, संशोधित नियमों के अनुसार ग्राहक अपने बैंक के एटीएम से हर महीने 5 फ्री ट्रांजैक्शन कर सकेंगे। साथ ही ग्राहक दूसरे बैंकों के एटीएम का उपयोग करके मेट्रो सिटी में 3 और नॉन मेट्रो सिटी में 5 फ्री एटीएम ट्रांजैक्शन कर सकेंगे। वहीं जून 2019 में आरबीआई द्वारा गठित एक समिति के सुझावों के आधार पर यह बदलाव किए गए हैं और इंडियन बैंक एसोसिएशन के तत्कालीन अध्यक्ष वीजी कन्नन की अध्यक्षता में गठित समिति ने एटीएम ट्रांजैक्शन के इंटरचेंज स्ट्रक्चर पर विशेष ध्यान देने के साथ एटीएम चार्जेस की समीक्षा भी की थी। तो बता दें, 1 अगस्त से अब ज्यादा शुल्क देना होगा। एटीएम से कैश निकालने पर जो अब चार्ज है उसको बढ़ा दिया गया है और 1 अगस्त से ये ज्यादा चार्ज लागू होगा, यानी कि अब बैंक से ट्रांजैक्शन करने पर जो चार्ज लगता है वो अब लोगों को ज्यादा देना पड़ा करेगा और 1 अगस्त से इसे लागू किया जाएगा। तेज गेंदबाज उमेश यादव ने काउंटी एकादश के खिलाफ अभ्यास मैच में नई गेंद से अच्छा प्रदर्शन किया। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ 5 टेस्ट मैचों की सीरीज से पहले भारतीय एकादश में जगह बनाने का अपना दावा मजबूत किया है। मेजबान टीम की तरफ से सलामी बल्लेबाज हसीब हमीद ने शतक जड़कर लंबे अरसे बाद राष्ट्रीय टीम में वापसी का जश्न भी मनाया। काउंटी एकादश ने इस 3 दिवसीय अभ्यास मैच के दूसरे दिन का खेल समाप्त होने तक भारत के 311 रन के जवाब में अपनी पहली पारी में 220 रन बनाए। वहीं भारत को इस तरह से पहली पारी में 91 रनों की बढ़त भी मिली है। बता दें, सलामी बल्लेबाज हमीद को बुधवार को ही भारत के खिलाफ पहले 2 टेस्ट मैचों के लिए इंग्लैंड की 17 सदस्यीय टीमों में चुना गया था और 24 साल के बल्लेबाज ने इसका जश्न 112 रनों की पारी खेलकर मनाया।
हमीद की 2016 के बाद इंग्लैंड की टीम में वापसी हुई है और उमेश ने भारतीय गेंदबाजों की अगुवाई की और 15 ओवरों में 22 रन देकर तीन विकेट भी लिए। उन्होंने जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज के साथ मिलकर काउंटी एकादश का शीर्ष क्रम झकझोर दिया था। बता दें, काउंटी एकादश का स्कोर एक समय चार विकेट पर छप्पन रन था। तो बता दें, प्रैक्टिस मैच में उमेश यादव का अच्छा प्रदर्शन देखा गया। हसीब ने शतक से मनाया वापसी का जश्न और उनकी तरफ से काफी जश्न भी मनाया गया। प्रैक्टिस मैच में काफी चमके हुए उमेश यादव नजर आए। कोविड 19 के खतरे को देखते हुए शुक्रवार को होने वाली ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय खिलाड़ियों की भागीदारी कम से कम रखी जाएगी। दरअसल दल से सिर्फ छह अधिकारियों को ही इसमें हिस्सा लेने की स्वीकृति मिली है। जिन खिलाड़ियों को अगले दिन प्रतियोगिता में हिस्सा लेना है, उन्हें उद्घाटन समारोह में हिस्सा नहीं लेने की हिदायत दी गई है। खेलों में भारत के बता दें 120 से ज्यादा खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं, जबकि भारतीय दल में अधिकारियों, कोचों और अन्य सहयोगी स्टाफ सहित कुल 228 सदस्य शामिल हैं। बता दें, भारतीय ओलंपिक संघ के महासचिव राजीव मेहता ने कहा है कि संक्रमण के जोखिम को देखते हुए ज्यादा खिलाड़ियों को उद्घाटन समारोह में नहीं रखा जाएगा। मेहता ने कहा कि हम कम खिलाड़ियों को ही उतारने की कोशिश करेंगे, वहां उद्घाटन समारोह कम से कम खिलाड़ियों को ही उतारा जाएगा। साथ ही दल प्रमुख और उप दल प्रमुख गुरुवार को खिलाड़ियों की संख्या पर फैसला भी करेंगे, लेकिन हमारी राय है कि इस महत्वपूर्ण समय में उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कम से कम खिलाड़ियों को इसमें हिस्सा ही लेना चाहिए। साथ ही भारत के मिशन उप प्रमुख प्रेम कुमार वर्मा ने यहां मिशन प्रमुखों की बैठक के बाद उन अधिकारियों का नाम का भी खुलासा नहीं किया जो इसमें शिरकत करेंगे। उन्होंने बताया कि समारोह में छह अधिकारियों से हिस्सा लेने की स्वीकृति दी जाएगी, साथ ही लेकिन खिलाड़ियों पर कोई सीमा लागू नहीं होगी। हालांकि जिन खिलाड़ियों की अगले दिन प्रतियोगिता है उन्हें हमने सलाह दी है कि वो समारोह में हिस्सा न ले और अपने खेल पर ज्यादा ध्यान दें। तो बता दें, ओलंपिक में कोविड का खतरा बढ़ता हुआ देख ये फैसला लिया गया है। उद्घाटन समारोह में भारत के खिलाड़ी शामिल नहीं होंगे, सिर्फ छह अधिकारियों को ही शामिल होने की इजाजत दी गई है। uttar pradesh के लखनऊ में क्राइम ब्रांच ने गृह मंत्री का पीए बनकर ठगी करने वाले गैंग का भांडाफोड़ किया है। ये ठग मंत्री दर्जा प्राप्त मंत्री बनवाने और विधानसभा का टिकट दिलाने के नाम पर ठगी किया करते थे। इस गैंग को लखनऊ के हजरतगंज इलाके से पकड़ा गया है। साथ ही पकड़े गए चार जालसाज बरेली, बलिया, Uttarakhand के रहने वाले भी बताए जा रहे हैं। बता दें, गृह मंत्री के नाम पर छोटे नेताओं को एमएलसी मंत्री बनवाने और विधानसभा का टिकट दिलवाने का ये लोग झांसा देते थे। ये लोग खुद को पार्टी के बड़े नेताओं का पीए, ओएसडी बताते थे। साथ ही लखनऊ क्राइम ब्रांच ने ठगी करने वाले गैंग के चार आरोपी शमीम अहमद, हिमांशु सिंह, हसनैन अहमद और जाने आलम को भी गिरफ्तार किया है। गैंग के दो अन्य सदस्य शाहिद और बबलू उर्फ विजय अभी भी फरार हैं, जिनकी तलाश जारी है। बता दें, जिसे फंसा होता है उसे पहले ये लोग विश्वास में लेते हैं और फिर टोकन मनी लेकर फरार हो जाते थे। जानकारी के मुताबिक ये लोग एमएलसी और मंत्री बनवाने के नाम पर एक महिला नेता को एक करोड़ रुपए की टोपी भी पहनाने की फिराक में थे। वहीं एक अन्य पार्टी के नेता से टिकट दिलाने के नाम पर चार लाख रुपए भी इन्होंने ऐंठ लिए थे। तो बता दें, बड़ी सफलता यह हाथ लगी है, जहां पे यूपी में मंत्री बनवाने और टिकट दिलवाने के नाम पर ठगी किया करते थे। गृह मंत्री के नाम पर ये काला गोरा गोरख धंधा चल रहा था। पुलिस को ये बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने चार सदस्यों को इस गिरोह के गिरफ्तार किया है, जो मंत्री बनवाने और, और साथ ही साथ टिकट दिल, विधानसभा टिकट दिलवाने के नाम पर भी इस ठगी का लोगों को शिकार बनाते थे का और काफी हद तक एक महिला नेता को टिकट दिलाने के नाम पर ये लोग एक करोड़ रुपए लेने का भी प्लान बना रहे थे। हालांकि जब पैसे इनके पास आ जाते थे, ये लोग मौके से फरार हो जाते थे। दुनिया भर में कोरोना वैक्सीन लगाए जाने के बावजूद जिस तेजी से कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं, उससे इस बात का साफ संकेत मिल रहा है कि कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है। ब्रिटेन, अमेरिका और रूस समेत कई बड़े देशों में कोरोना के बढ़ते आंकड़े भारत के लिए चिंता बढ़ाने वाले हैं। हालांकि देश में करीब अड़सठ प्रतिशत लोगों में एंटीबॉडीज मिली है, जिसके बावजूद कोरोना के आंकड़ों का चालीस हजार के आसपास रुक जाना किसी खतरे की घंटी से कम नहीं है। विशेषज्ञों ने चिंता जताते हुए कहा है कि कोरोना के आंकड़े जिस तरह से स्थिर हो गए हैं, उसे देखने के बाद संभावना है कि आंकड़ों में बहुत जल्द ही बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। साथ ही कोरोना की दूसरी लहर के बाद किए गए सीरो सर्वे में देश के अड़सठ फीसदी लोगों में एंटीबॉडीज भी पाई गई हैं। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने टीका लगवाया भी है और साथ ही इसके बावजूद देश के तेरह राज्यों में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी भी दर्ज की जा रही है। वहीं केरल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा के अलावा पूर्वोत्तर के कई राज्यों में जिस तेजी से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं वो डराने वाले हैं। तो बता दें, लगातार भारत में कोरोना की तीसरी लहर की आहट जो है वो अब देखी जा रही है। तेरह राज्यों में लगातार मामले बढ़ रहे हैं और स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से भी बार-बार ये कहा जा रहा है, जिस तरह से चालीस हजार के आसपास मामले रुक गए हैं, कहीं ना कहीं वो खतरे की घंटी है और आने वाले दिनों में उम्मीद जताई जा रही है कि इन केसों में बढ़ोतरी भी होगी और इसी से कहा जा रहा है कि कोरोना की तीसरी लहर की आहट अब आ चुकी है। कोरोना की तीसरी लहर बहुत ज्यादा दूर नहीं है, क्योंकि तेरह राज्य ऐसे हैं जहां पर कोरोना की दूसरी लहर कम होने के बावजूद भी केस कम होने का नाम नहीं ले रहे और महाराष्ट्र और केरल जैसे राज्यों में लगातार मामले जो हैं कोरोना के वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जम्मू और कश्मीर में भारत पाकिस्तान सीमा पर शांति की एक झलक के बाद पिछले कुछ हफ्तों में घाटी में आतंकवाद से संबंधित हिंसा में बढ़ोतरी देखी गई है। साथ ही सुरक्षा बलों पर हमलों में विदेशी आतंकवादियों की संख्या में तेजी भी आई है। जम्मू और कश्मीर में सुरक्षा बलों ने इस साल अब तक छियासी आतंकी मार गिराए हैं। सिर्फ जून और जुलाई में ही छत्तीस आतंकी ढेर किए गए। वहीं जुलाई में बीते बीस दिनों में दस एनकाउंटर्स हुए हैं और इन एनकाउंटर्स में बीस आतंकी मारे गए हैं, जिसमें चार पाकिस्तानी मूल के बताए जा रहे हैं। साथ ही इस साल अब तक सुरक्षा बलों ने छत्तीस ऑपरेशन किए, जिसमें छियासी आतंकी मारे गए। इनमें से अस्सी कश्मीर में और छह जम्मू में मारे गए हैं। इन आतंकियों में आधे से ज्यादा लश्कर ए तैयबा से थे और इन ऑपरेशंस में पंद्रह सुरक्षाकर्मी भी शहीद हो गए थे और उन्नीस नागरिकों की जान भी चली गई थी। वहीं सरकारी सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पता चला है कि इस साल अप्रैल तक सुरक्षा बलों के साथ किसी भी मुठभेड़ में विदेशी आतंकवादी शामिल नहीं थे। अप्रैल से जून तक के बीच चार विदेशी आतंकी मुठभेड़ में मारे गए और जुलाई में चार और विदेशी आतंकी ढेर किए गए थे, जिससे ये संख्या बढ़कर आठ हो गई थी। डॉक्टर उमाकांत गुप्ता के अपहरण में शामिल और फिरौती की मांग करने वाला एक लाख का इनामी बदमाश बदन सिंह थाना जगनेर के कचपुरा क्षेत्र में मुठभेड़ में अपने एक साथी के साथ मारा गया है। बताया जा रहा है कि मुठभेड़ के दौरान एसएसपी आगरा और एसपी वेस्ट और अन्य अधिकारियों की बुलेट प्रूफ जैकेट में गोली भी लगी थी। पुलिस टीम के दो सदस्य भी मुठभेड़ में घायल हुए हैं। आपको बता दें कि ट्रांस यमुना कॉलोनी निवासी डॉक्टर उमाकांत गुप्ता के अपहरण की साजिश धौलपुर के बदमाश बदन सिंह ने रची थी। उसके साथ ही युवती भी संध्या उर्फ मंगला ने अंजलि बनकर डॉक्टर से बात की थी और उनसे नौकरी के बहाने मुलाकात भी की थी। इसके बाद अगवा कर वो डॉक्टर को ले गए थे। हालांकि डॉक्टर को इकतीस घंटे के बाद ही पुलिस ने मुक्त भी करा लिया था, जिसके बाद बदन सिंह दस्यु केशव गुज्जर के लिए काम करता था और बदन सिंह की गिरफ्तारी के लिए भी टीमें लगी हुई हैं। बता दें एडीजी जोन राजीव कृष्ण ने बदन सिंह पर एक लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया था। बदन सिंह को पकड़ने के लिए पुलिस की एक टीम धौलपुर पे ही डेरा डाले हुए थी। बीहड़ में पुलिस बदन सिंह की तलाश कर चुकी थी, लेकिन वो हाथ नहीं आ रहा था। मौसम खराब होने की वजह से भी पुलिस के लिए बीहड़ में जाना मुश्किल हो रहा था, लेकिन कचपुरा क्षेत्र में मुठभेड़ में वो मारा गया।
तो बता दें, डॉक्टर उमाकांत का जिन्होंने अपहरण किया था, उस बदमाश को पुलिस ने एनकाउंटर में मार गिराया है और अपहरण में डॉक्टर उमाकांत के अपहरण में ये बदमाश शामिल था। एक लाख का पुलिस ने बदमाश के ऊपर इनाम भी घोषित किया हुआ था। कोरोना संक्रमित मरीजों में ब्लैक फंगस के चलते अब तक दिल्ली में दो सौ बावन लोगों की मौत हो चुकी है। 900 से ज्यादा मरीजों की हालत अभी भी गंभीर बताई जा रही है। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार कोरोना संक्रमण की तुलना में ब्लैक फंगस तेरह गुना ज्यादा जानलेवा है और इसीलिए सतर्क रहने की जरूरत भी है। बुधवार को स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक ब्लैक फंगस को लेकर तैयार सरकारी रिपोर्ट में दो सौ बावन लोगों की मौत होने की पुष्टि की गई है। इससे पहले दिल्ली सरकार ने ब्लैक फंगस की वजह से उनासी लोगों की मौत की जानकारी भी दी थी। साथ ही रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली में अब तक सत्रह सौ चौंतीस मरीजों में ब्लैक फंगस की पुष्टि भी हुई है। इनमें से पाँच सौ उन्नीस मरीज स्वस्थ भी हो चुके हैं, जिनमें से करीब तीन सौ से ज्यादा मरीजों को आंख या नाक की सर्जरी भी करानी पड़ी थी। वहीं दो सौ बावन मरीजों ने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया, लेकिन अभी भी दिल्ली के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में नौ सौ अट्ठाईस मरीजों का इलाज चल रहा है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि दिल्ली के अस्पताल में भर्ती ब्लैक फंगस के पैंतीस रोगियों ने उपचार लेने से इनकार भी कर दिया था। इन लोगों ने चिकित्सकीय सलाह मानने से भी इनकार कर दिया, जिसके चलते इन्हें लामा श्रेणी में रखा गया है। हालांकि ये मरीज वर्तमान में उपचाराधीन है और अथवा नहीं, इसकी जानकारी सरकारी रिपोर्ट में नहीं है। तो बता दें, दिल्ली में ब्लैक फंगस पर सरकार का बड़ा खुलासा हुआ है। राजधानी में ब्लैक फंगस के ढाई सौ लोगों की अब तक जान जा चुकी है और कई लोग अभी भी ब्लैक फंगस से संक्रमित हैं और ढाई सौ लोग अपनी ब्लैक फंगस के चलते जान भी गंवा चुके हैं। राजस्थान के बीकानेर जिले में गुरुवार सुबह फिर से भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर चार दशमलव आठ मापी गई। अभी भी जान माल के किसी नुकसान की सूचना नहीं है। बता दें, सुबह सात बजकर बयालीस मिनट पर भूकंप के ये झटके महसूस किए गए और इससे पहले इक्कीस जुलाई को भी भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। वहीं मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार बुधवार तड़के पांच बजकर चौबीस मिनट पर आए भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर पांच दशमलव तीन मापी गई थी। वहीं भूकंप का केंद्र जमीन से नीचे एक सौ दस किलोमीटर की गहराई में था। जिला प्रशासन के अनुसार इस दौरान अधिकतर लोगों लोग सो रहे थे और इसीलिए किसी तरह की अफरा तफरी का माहौल भी नहीं बना। वहीं भूकंप से कोई हताहत भी नहीं हुआ है।
मैनपुरी में आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर पटना से दिल्ली जा रही डबल डेकर बस पोल से टकरा जाने से दुर्घटनाग्रस्त हो गई। बताया जा रहा है कि हादसे में बस सवार 35 लोग घायल हो गए, वहीं मौके पर एक की मौत भी हो गई है। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे आला अधिकारियों ने घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। तो बता दें मैनपुरी का ये पूरा हादसा है जहां पर डबल डेकर बस अनियंत्रित होकर एक्सीडेंट बस का हो गया, जिसमें 35 लोग घायल बताए जा रहे हैं, जबकि एक की मौत भी हो गई है। वहीं मौके पर आला अधिकारियों को जब सूचना दी गई तो वो मौके पर पहुंचे और सभी लोगों को, घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कितना भयानक ये एक्सीडेंट था। बस की हालत देखकर ही समझ आ रहा है कितना तेज ये एक्सीडेंट हुआ था और कितना भयंकर ये एक्सीडेंट था। मैनपुरी की ये पूरी घटना है। हालांकि क्रेन से बाद में बस को साइड कराया गया और रास्ते से हटवाया गया और सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती भी कराया गया है। फिरोजाबाद के टूंडला रेलवे की कार पार्किंग इन दिनों चर्चाओं में है। रेलवे परिसर स्थित कार पार्किंग से रेलवे को 24 घंटे में 600 की आमदनी हो रही है। इसके लिए रेल प्रशासन ने कार पार्किंग पर तीन शिफ्टों में चतुर्थ श्रेणी के तीन रेल कर्मचारियों की ड्यूटी भी लगाई जाती है, जिनको रेलवे करीब तीन लाख महीने वेतन दे रही है, जबकि पार्किंग से रेलवे को मात्र बीस हजार रुपए महीने की आमदनी भी हो रही है। वहीं पार्किंग के इस आमदनी से एक रेल कर्मचारी की तनख्वाह भी नहीं निकल पा रही है।
एक शिफ्ट में दो आदमी रहते हैं, तीन शिफ्ट चलती हैं, छः कर्मचारी हैं और लगभग छः सौ, पाँच सौ से लेके छः सौ, साढ़े छः सौ ऐसे लमसम जो है डेली कमाई आती है। इतना तो है कम से कम, क्योंकि हमारा जो अंदर आती है पार्किंग में उसी गाड़ी की रसीद काटते हैं, बाकी बाहर वाले जो खड़े कर देते हैं।
वहीं रामपुर में कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है, जिसके चलते एक मकान ढह गया है। वहीं प्रशासन अभी तक इस सूचना से बेखबर है और वहीं मकान ढहने का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से वीडियो में दिख रहा है मकान ढहता हुआ, लेकिन प्रशासन अब तक इस खबर से पूरी तरह बेखबर है और अभी तक प्रशासन को इस बात की जानकारी नहीं है। लगातार देखिए देश के तमाम राज्यों में बारिश हो रही है, जिसकी वजह से ये मकान जो है वो ढह गया। वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है, लेकिन इस बात की जानकारी अभी तक प्रशासन को नहीं मिली है। रामपुर का ये पूरा मामला है, जहां पर जब ये मकान ढहा तो किसी ने इसका वीडियो भी बना लिया और वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर इसको वायरल कर दिया।
इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.